Good morning everyone, Power Mind Institute के YouTube channel पर सभी स्टूडेंट्स का स्वागत कर रहा हूं। मेरा नाम है हर्षवर्धन सिंह और आज जो है वो हो गई है second of December. Second December के current affairs की क्लास में सभी स्टूडेंट्स को वेरी गुड मॉर्निंग। और आठ बजे अपनी डेली क्लास जो होती है, सभी स्टूडेंट्स का स्वागत कर रहा हूँ। चलिए आज के current affairs को डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले current affairs, daily current affairs की क्लास विथ मी हर्षवर्धन सिंह। आइए पहला क्वेश्चन बताइएगा, बी एस एफ जो है उन्होंने छप्पनवा रेजिंग डे यानी कि जो स्थापना दिवस है वो मनाया है ना, तो बताना है आपको कि ये कब जो है वो गठन किया गया था इसका। Very good morning everyone, good morning everyone, सभी स्टूडेंट्स को वेरी गुड मॉर्निंग। आंसर करिएगा फटाफट से सभी क्वेश्चंस का। बी एस एफ ने अपना छप्पनवा स्थापना दिवस जो है वो मनाया। बी एस एफ का गठन कब किया गया था, है ना, ये बताना है। मतलब स्थापना दिवस तो बताना ही बताना है, साथ ही साथ साल भी बताना है आपको। तो बता दो फटाफट से, ज़्यादा मुश्किल है ही नहीं। Very good morning everyone, Deep, Suman, everyone good morning. चलिए बताइए। Very nice, very good morning everyone. Answer कर दो यार, देखते हैं कितने स्टूडेंट्स को आ रहा है ये। बी एस एफ का इम्पोर्टेंट रोल है वो भी समझाऊंगा, एक बार फटाफट से बता दीजिए आंसर ताकि मैं और इन्फॉर्मेशन आपको दे पाऊँ। चलिए ए बिल्कुल सही है भैया, A first December nineteen sixty five, ध्यान रखिएगा। नाइनटीन सिक्सटी फाइव क्यों? नाइनटीन सिक्सटी फाइव में वॉर हुई थी, याद हो गया आप लोगों को। बॉर्डर मूवी देखी क्या? बॉर्डर मूवी जो है वो नाइनटीन सिक्सटी फाइव वॉर पे ही बेस्ड है बेसिकली। तो उसमें क्या था कि सॉरी वो नाइनटीन सेवेंटी वन वॉर पे बेस्ड है। तो उसमें क्या था, बी एस एफ आ चुकी थी उस टाइम पे, पर नाइनटीन सिक्सटी फाइव के टाइम पे जो है वो बी एस एफ नहीं थी, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स नहीं थी। और पाकिस्तान की तरफ से जो अटैक वगैरह हुए तो बॉर्डर पेट्रोलिंग के लिए स्पेशली एक फोर्स बनाने की ज़रूरत पड़ी जो कि बी एस एफ के नाम से जानी जाती है। नाइनटीन सिक्सटी फाइव में बनी थी फर्स्ट दिसंबर को, ये बात ध्यान रखनी है आपको। ईयर थोड़ा सा ध्यान रख लेना दिमाग में, नाइनटीन सिक्सटी फाइव वॉर के हिसाब से याद रख लेना। नाइनटीन सिक्सटी फाइव वॉर के टाइम पे जो है वो ये आ, हुआ था शुरू नाइनटीन सिक्सटी फाइव में, उन्नीस सौ पैंसठ में। क्योंकि जैसा मैंने बताया कि पाकिस्तान की तरफ से तो मेजरली पाकिस्तान बॉर्डर को पेट्रोल करता है बी एस एफ। कौन सी बॉर्डर को पेट्रोल करती है? पाकिस्तान बॉर्डर को। अब पाकिस्तान बॉर्डर में से नाइनटीन सेवेंटी वन में बांग्लादेश भी अलग हो गया। पहले बांग्लादेश क्या था, पाकिस्तान का हिस्सा था।
तो बांग्लादेश बॉर्डर भी मॉनिटर करने का काम, यानी कि उस पर निगरानी करने का काम कौन सी फोर्स करती है? बी एस एफ करती है। पाकिस्तान और बांग्लादेश बॉर्डर को मॉनिटर करती है बी एस एफ, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान रखनी है। पाकिस्तान बांग्लादेश बॉर्डर के लिए बी एस एफ है, ठीक है। और ये किस में आती है? होम मिनिस्ट्री में आती है, गृह मंत्रालय के अंदर में आती है। क्यों? क्योंकि ये अर्धसैनिक बल है, because this is a paramilitary force. चलिए बताइएगा। वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन, सभी स्टूडेंट्स को वेरी गुड मॉर्निंग मेरी तरफ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में, बताइए who is the top Iran nuclear scientist killed recently? हाल ही में मारे गए शीर्ष ईरान परमाणु वैज्ञानिक कौन है? ये बहुत बड़ी सुर्खियां बना रहा है ना, बहुत ज़्यादा अभी न्यूज़ चल रही है इसको लेकर। ईरान के जो हैं वो ये वैज्ञानिक थे, इन्होंने ईरान के परमाणु कार्यक्रम के लिए बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया था। हालांकि ये माना जाता है कि इनको ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम का जनक माना जाता है। अभी हमने थोड़े दिन पहले, हाँ बिल्कुल सिद्धार्थ यहाँ पे बता रहे हैं, राकेश अस्थाना जो कि बी एस एफ के डी जी हैं। चलिए थोड़े दिन पहले हमने बात की थी भैया जो कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन जो है है ना, जो कि इनके साथ में जे सी पी ओ ए के नाम से जाना जाता है, joint comprehensive plan of action J C P O A, जो ईरान न्यूक्लियर डील के नाम से जानी जाती है ना। ईरान न्यूक्लियर डील हुई थी जो कि अमेरिका और जो पी फाइव कंट्रीज यानी कि परमानेंट फाइव यू एस के अलावा जो पी फाइव कंट्रीज हैं उनकी प्लस जर्मनी प्लस जर्मनी और साथ ही साथ प्लस यूरोपियन यूनियन यानी कि यूरोपीय संघ की ईरान के साथ में जो न्यूक्लियर डील हुई है, U S P five plus Germany plus E U की डील जो हुई है ईरान के साथ में, इसको जे सी पी ओ ए कहा जाता है। तो फटाफट से इसका साइंटिस्ट का नाम बता दो, इसके बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन और डिस्कस कर रहे हैं, आंसर तो करिए तब तक। क्या होगा? नाम बड़े ही इंटरेस्टिंग मिलेंगे आपको, ऑप्शंस ऐसे नहीं मिलेंगे, आसानी से पकड़ लोगे। बताओ भाई। वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन, वाह बहुत बढ़िया, आंसर करते जाइए, उंगलियां चलाइए फटाफट से, लाइक शेयर कर देना दोस्तों के साथ में। और पी डी एफ कहाँ से मिलेगी आपको? पी डी एफ मिलेगी power mind institute Telegram channel जो है, पावर माइंड एस एस सी के नाम से सर्च करेंगे तो वहाँ से मिल जाएगी आपको इसकी पी डी एफ, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट जो क्लास देख रहे हैं, बहुत बहुत आपके सपोर्ट के लिए बहुत बढ़िया। बट इसका आंसर जो आ रहा है वो आ रहा है मोहसिन फकरिया फकरियाजादे, है ना, फखरीजादे। तो मोहसिन फखरीजादे जो हैं हाँ, यहाँ पे अभिषेक ने फ़कीर अंकल लिखा है, जो कि बिल्कुल सही है। याद करने के लिए फ़कीर या फ़खरी ज़ादा जो है, फ़खरी ज़ादे जो है, ये इनका सरनेम में आ रहा है, तो इससे थोड़ा सा आइडिया लगा लीजिएगा, ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। मोहसिन जो है वो है इनका नाम, और फ़खरी ज़ादे जो हैं वो इनका सरनेम है, तो इनको थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा। ये ईरान के टॉप न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे। अब ईरान की थोड़ी सी पोजीशन देख लेते हैं मैप पर, क्योंकि मैप देखना ज़रूरी है हमारे लिए। ये देख सकते हो आप ईरान कहाँ पर है, ठीक है, ईरान कहाँ पर है। नॉर्थ में कैस्पियन सागर लगता है, नॉर्थ में कैस्पियन सी लगता है ईरान के, सॉरी हाँ नॉर्थ में कैस्पियन सी लगता है ईरान के। उसके बाद में साउथ की तरफ में जो है वो फारस की खाड़ी है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, तुर्कमेनिस्तान से इधर की तरफ में बॉर्डर लग रही है। दूसरी तरफ अजरबैजान, अर्मेनिया, तुर्की और इराक से बॉर्डर लग रही है, कुवैत से नहीं लगती है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है वो ये पूरा एरिया, ये इस तरीके से ईरान की बॉर्डर है, बहुत इंपॉर्टेंट है तेहरान, ठीक है। तो अभी क्या हुआ था ईरान के अंदर, ईरान ने आरोप लगाया कि इनको इसराइल ने मरवा दिया है। अब इसराइल कहाँ पड़ता है? इसराइल यहाँ पर देख सकते हो, इराक से इधर की तरफ में सीरिया है और ये जॉर्डन है, इसके पास में यहाँ पर ये जो देश है ये आप इसराइल है, ठीक है। तो इन्होंने इसराइल पे आरोप लगाया कि इसराइल नहीं चाहता कि ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है वो सफल हो, इसलिए इन्होंने इनको मरवा दिया है साजिश करके। ईरान पे जो है वो जे सी पी ओ ए एग्रीमेंट के अंतर्गत क्या है, प्रतिबंध लगाया गया है अमेरिका की तरफ से, क्योंकि J C P O joint comprehensive plan of action जो था उसके अंदर अमेरिका, जर्मनी, ई यू और बाकी जो फाइव फाइव परमानेंट मेंबर्स है ना, यू के, फ्रांस और रशिया और चाइना, ये मिलकर इनके साथ में डील की थी ईरान के साथ में, जिसमें अमेरिका ने पीछे हट गया था डोनाल्ड ट्रंप के अंदर में। तो ये सारी चीज़ें सुर्खियों में चल रही थी, न्यूज़ में चल रही थी। तो जे सी पी ओ ए, ठीक है, अगर इसके बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मेरे को बता देना, क्लास के एंड में और डिस्कस करेंगे। फिलहाल नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, फिलहाल नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहे हैं, चलिए बताइएगा। Which department will deliver Sabarimala Swami Prasadam to devotees across the country at their doorstep? Sabarimala मंदिर भी केरल के अंदर है। सबरीमाला मंदिर कहाँ है? केरल के अंदर है। सबरीमाला मंदिर केरल, केरल राज्य है, है ना। तो ये भी सुर्खियां बना रहा है बहुत समय से। वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन, सभी स्टूडेंट्स को वेरी गुड मॉर्निंग मेरी तरफ से, ग्रीटिंग्स, सच्चा का नमस्कार सभी को। तो फटाफट से आंसर कर दो अब इसका कि यार ये जो है वो एक कौन सा विभाग है जो सभी भक्तों के द्वार पर, देश भर के भक्तों के द्वार पर सबरीमाला मंदिर का स्वामी प्रसादम जो है वितरित करेगा। ऐसा पुण्य का काम कौन सा विभाग कर रहा है, बताइए। सुनील का आंसर है सी।
चलिए अभिषेक भी कह रहे हैं हाँ, तो मैं कोशिश करूंगा क्लास के एंड में अपन जे सी पी ओ ए पे डिस्कशन कर लेंगे थोड़ी सी देर। जे सी ओ पे जे सी पी ओ ए के बारे में थोड़ा सा डिटेल में बता दूंगा मैं, बताइए। वेरी नाइस, बहुत अच्छे भैया। बी पोस्टल डिपार्टमेंट, ठीक है, डाक विभाग ने जो है वो ये कारनामा किया है। डाक विभाग ही ऐसा करेगा कि उनके पास और कोई आजकल काम ज़्यादा है नहीं, तो वो यही काम कर रहे हैं, ठीक है। प्रसाद बांटते हैं, कभी वैष्णो देवी का प्रसाद बांट रहे हैं, ध्यान रखिएगा ये भी उन्हीं उन्हीं की तरफ से था, वैष्णो देवी का प्रसाद भी बुक कर सकते हो। दूसरी तरफ ये जो है वो अब पोस्टल पेमेंट बैंक की तरह भी काम कर रहे हैं कि पैसा डिपॉजिट करते, पैसा निकालते हैं, ये सारे काम करने लगे क्योंकि डाक विभाग के पास आजकल ज़्यादा काम नहीं बचा है, ठीक है। मनीष का भी आंसर ये आ रहा था, बट यहाँ पे पोस्टल डिपार्टमेंट है इसका आंसर, ठीक है, बी है। चलिए वेरी नाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा। India has signed one hundred thirty two point eight million dollar loan, है ना, एक सौ बत्तीस मिलियन डॉलर का लोन जो है, ऋण जो है, उस समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। किस किस बैंक के साथ में ये हस्ताक्षर किए हैं? मेघालय बिजली वितरण क्षेत्र को किस बैंक के साथ मजबूत करने के लिए भारत ने एक सौ बत्तीस पॉइंट आठ मिलियन ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? India has signed dollar one thirty two point eight million loan to strengthen Meghalaya power distribution sector with which bank? बताइए। New Development Bank, Asia Infrastructure Investment Bank, World Bank यानी कि विश्व बैंक, और एशियन डेवलपमेंट बैंक यानी कि एशियाई विकास बैंक। बताइए क्या होगा? ठीक है, ये बस अभिषेक मतलब ऐसे थोड़ा सा क्या है, क्लास में इस तरीके से याद दिलाने से आप लोगों को याद रह जाता है कि यार डाक विभाग के पास एक्चुअली कोई काम नहीं वैसे आजकल। तो पोस्टल पेमेंट बैंक भी शुरू कर दिया है, पोस्टल पेमेंट बैंक भी शुरू कर दिया। वहीं दूसरी तरफ इन्होंने प्रसाद बांटने का काम शुरू कर दिया है, और भी इस तरीके के जो ऊटपटांग काम है आजकल पोस्टल विभाग से करवा रहे हैं सरकार, ठीक है। तो पोस्टल पेमेंट बैंक का भी ध्यान रख लीजिएगा, मतलब खाता निकालते भी लोगों के अकाउंट से और लोगों को पैसा भी डिपॉजिट करके दे रहे हैं, खाता निकाल के भी दे रहे हैं, ये सारे पैसा निकाल के भी दे रहे हैं, ये सारे काम कर रहे हैं। चलिए वेरी नाइस, बहुत अच्छे भैया। मनीष डी बता रहे हैं, सुनील, पीयूष, रिजवान, कृष्णपाल, रामचरण, सबके आंसर आ रहे हैं भैया, आंसर बताओ। अच्छा, यहाँ इंटरेस्टिंग बात ये है, अभी थोड़े दिन पहले ही मेघालय राज्य के साथ में इसी बैंक का एक और करार हुआ है, इसी बैंक का एक और एक और करार हुआ था और वो क्या था? वो था इसी मेघालय राज्य के अंदर सड़क परिवहन योजना को बेहतर बनाने के लिए इसी बैंक के साथ, एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ, ठीक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ जो है वो करार किया। ए डी बी है इसका आंसर, ठीक है। तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट रहेगा, न्यूज में था, ध्यान रख लीजिएगा। वहीं दिल्ली में ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था को सुधारने के लिए new development bank N D B के साथ में करार किया था। तो ये एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ में दो चीजें आ रही है। मेघालय राज्य का ही थोड़े दिन पहले सड़क को सुधारने का जो है वो करार भी किया था भारत सरकार ने ही। अब सेकंड एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ सेम मेघालय राज्य ही है और अब इन्होंने करार किया बिजली वितरण क्षेत्र के लिए, है ना, जो इलेक्ट्रिफिकेशन एरिया है, पावर डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर है, उसके लिए किया है। तो ये दोनों ही वजह से ये न्यूज में रहा है, तो आपको ध्यान रखना है थोड़ा सा, ठीक है। मेघालय राज्य पे फोकस कर रहे हैं काफी गवर्नमेंट आजकल, नॉर्थ ईस्ट पे फोकस है आजकल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, बताइएगा government has collected how much G S T for month of November दो हज़ार बीस। सरकार ने नवंबर दो हज़ार बीस के महीने के लिए कितना जी एस टी जो है वो कलेक्ट किया है, एकत्रित किया है। ये एक इंपॉर्टेंट आंकड़ा रहा है क्योंकि हम आज एक ट्रेंड देखेंगे, क्योंकि ट्रेंड देखना जरूरी होता है। कई बार क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं यार जी एस टी बढ़ा है घटा है क्या रहेगा, है ना, तो उसको देखेंगे। पहले आप इसका आंसर करिए, इसका आंसर करिए। देखो अभिषेक, बिल्कुल सब जगह वोटिंग का ही खेल है, सारी जगह वोटिंग का ही खेल चलता है। अभी गुजरात में बहुत सारी स्कीम लॉन्च की, इलेक्शन आएंगे वहां पे। दूसरी तरफ बिहार में की थी अभी थोड़े दिन पहले बहुत सारी स्कीम्स, इलेक्शन हो चुके हैं वहां पे। तो ये सारी चीज इलेक्शन का ही खेल है। चलिए बताइए फटाफट से। मनीष का आंसर बी है, बाकी स्टूडेंट्स यहाँ पे ए बता रहे हैं ज़्यादातर। लास्ट टाइम फोर परसेंट ज़्यादा हुआ था। अभिषेक अच्छा ठीक है, पीयूष बता रहे वन पॉइंट जीरो फोर। चलिए बहुत अच्छी बात है। और कोई स्टूडेंट्स आंसर कर दो फटाफट से यार। सिद्धार्थ भी ये बता रहे हैं, चलिए सभी लोग ये बता रहे हैं तो फिर एक काम करते हैं, ए को ही सही मान लेते हैं, ठीक है। एक लाख करोड़ रुपए, एक लाख चार हजार एक लाख चार हजार नौ सौ तिरसठ करोड़ रुपए जो है वो इन्होंने इस महीने में नवंबर में गैदर किया है। पर ध्यान रखने वाली बात यह, पिछले महीने एक लाख पांच हजार एक सौ पचपन करोड़ था, यानी कि इस बार आंकड़ों में गिरावट देखने को मिल रही है। वहीं अगर पिछले साल यानी कि दो हज़ार, ये जो ग्रे में दिखाया गया है ये पिछले साल यानी कि दो हज़ार उन्नीस बीस का आंकड़ा है, ये ग्राफ मिल जाएगा आपको पी डी एफ के अंदर, उसी में दो हज़ार बीस इक्कीस जो है वो येलो कलर में दिखाया हुआ है। तो अगर आप देखोगे तो इस महीने और पिछले महीने दोनों ही महीनों में जो है वो बढ़त देखी गई है पिछले साल के आंकड़ों के मुकाबले में। यानी कि अगर मैं बात करूं इन तीन महीने जो लगातार अभी तक आखिरी के तीन महीने रहे हैं, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर, इन तीन महीनों के अंदर जो है वो पिछले साल के मुकाबले में जी एस टी में बढ़त है।
वहीं दूसरी तरफ बाकी महीनों के अंदर पिछले साल के मुकाबले में जो है वो गिरावट है, because क्योंकि हमारी अर्थव्यवस्था इस साल पूरे लगभग इन महीनों के अंदर, ठीक है, अप्रैल मार्च से लेकर जो है वो लगभग अगस्त के बीच में जो है वो पूरी तरीके से लॉकडाउन में रही। तो पिछले साल के मुकाबले में जो जीएसटी ट्रेंड है, जीएसटी में गिरावट देखने को मिली है, ये बात ध्यान रखिएगा। वहीं आखिरी महीनों में, अभी तीन महीनों में जीएसटी में बढ़ोतरी देखने को मिली है और इसीलिए सरकार उम्मीद कर रही है कि जीएसटी से आने वाला पैसा जो है उसकी वजह से सरकार का जो खजाना खाली हो चुका है उसमें थोड़ी बहुत राहत मिलेगी। जीएसटी राज्य सरकारों को भी बढ़ता है, ध्यान होगा आप लोगों को, और इसके लिए संविधान संशोधन किया था भारत सरकार ने। तो जीएसटी जो है उसमें इस बार गिरावट की वजह से भारत सरकार राज्यों को पैसा नहीं दे पाई जीएसटी का, ये भी काफी दिनों से सुर्खियां बन रही है, ठीक है। तो ये ट्रेंड को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि पिछले साल के मुकाबले में अभी तक तीन महीनों के अंदर जीएसटी में बढ़ोतरी देखी गई है, पिछले साल के मुकाबले में बढ़ोतरी देखी गई है, और पूरे साल का ट्रेंड देखोगे तो जीएसटी जो है वो बढ़ ही रहा है, अभी तक घटा नहीं है। नवंबर के आंकड़े अभी हाल ही में जारी हुए हैं, नवंबर तो पूरा हुआ ही है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। एग्जैक्टली एक लाख करोड़ रुपए, इतना ही ध्यान रख लें, एक लाख चार हजार करोड़ रुपए जो है वो इस महीने का है, पिछले महीने का एक लाख पांच हजार करोड़ था, ये ध्यान रखिएगा। चलिए इसी के साथ में नेक्स्ट इंफॉर्मेशन पे आ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहे हैं। चलिए बताइएगा किस कंपनी ने भारत का पहला ऑक्टेन हंड्रेड ईंधन जो है वो लॉन्च किया है? Which company has launched India's first octane hundred fuel? Octane hundred fuel बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ऑक्टेन हंड्रेड कैटेगरी का फ्यूल किनके लिए? हाई परफॉर्मेंस इंजन्स के लिए, हाई परफॉर्मेंस इंजन्स के लिए, खास तौर से रेस कार्स वगैरह जो है उनके लिए ये काम में लिया जाता है। ऑक्टेन एक रेटिंग होती है, तो ऑक्टेन हंड्रेड फ्यूल इंडिया में पहला भारत में ही बनाया हुआ जो है वो किस कंपनी द्वारा रिसर्च करके बनाया गया है, बताइए। Yes everyone, yes everyone answer please. Very nice, बहुत अच्छे आंसर्स कर रहे हैं बहुत सारे स्टूडेंट्स। प्रवेश, विकास, उमाकांत डी बता रहे हैं, अभिषेक जो हैं वो इंडियन ऑयल बता रहे हैं। चलिए देखते हैं, इंटरेस्टिंग हो गई ना बात। सुनील ए बता रहे, तो यहाँ पे हो गई थोड़ा बहुत इंटरेस्टिंग। क्यों? ए बी सी सारे आ चुके हैं हमारे पास में, बी वाला बी भी आ गए, सिद्धार्थ बी वाले आ गए। चलिए तो ए बी सी डी सारे आ चुके हैं। अब बताओ आप किस पे दाव लगा रहे हो, बाकी स्टूडेंट्स भी आंसर कर दो।
बताइए। अच्छा, ये क्या है? आत्मनिर्भर भारत के लिए भी इंपॉर्टेंट है। क्यों? भारत में खुद के रिसर्च एंड डेवलपमेंट से बनाया ये, तो ये इसीलिए भी सुर्खियां बना रहा है। दूसरा, ऑक्टेन हंड्रेड फ्यूल के बारे में पूछा भी जा सकता है, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि इसको जो है वो ऑयल एंड पेट्रोलियम मिनिस्टर जो है उन्होंने खुद लॉन्च किया। और धर्मेंद्र प्रधान, ठीक है, इनका भी नाम ध्यान रख लीजिएगा, धर्मेंद्र प्रधान। धर्मेंद्र प्रधान जो है वो मंत्री हैं अभी, पावर एंड ऑयल मिनिस्ट्री में मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान। चलिए, वेरी नाइस। तो आंसर भैया है इसका इंडियन ऑयल, ध्यान रखिएगा सी आंसर है। Indian Oil is the company which has created octane hundred fuel for India. Octane hundred fuel launch किया, इंडिया का पहला ऑक्टेन कैटेगरी में आने वाला हंड्रेड, जो ऑक्टेन हंड्रेड कैटेगरी मानी जाती है, high performance race car engine वगैरह या बाकी सब चीज़ों के लिए जो यूज होने वाला फ्यूल है, ये मेजरली बड़े शहरों के अंदर अवेलेबल करवाया जा रहा है। आज से शुरू हो जाएगा और इसमें जो है वो हाई परफॉर्मेंस जो कार्स होती हैं उनमें ये मेजरली यूज किया जाता है। अभी इंडिया ने बी एस सिक्स स्टैंडर्ड को जो है वो अपना लिया था, तो बी एस सिक्स कार्स के अंदर जो है या फिर हाई परफॉर्मेंस इंजन कार जो बी एस सिक्स में आ रही हैं उनके लिए फ्यूल बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देता है। चलिए, वेरी नाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन। अपनी गाड़ी में डलाने मत पहुंच जाना, मतलब नहीं है कोई। नवंबर twenty twenty race car हो आपके पास तो अलग बात है, कितनों के पास है चैट में लिख देना। अच्छा, विच लोको फैक्ट्री है ना, किस लोको फैक्ट्री ने चालीसवां है ना, एक ही महीने में चालीसवां छह हजार हॉर्स पावर का इंजन जो है electric locomotive for the month of November दो हज़ार बीस जो है वो बनाया है। इन्होंने एक रिकॉर्ड बनाया है। नवंबर दो हज़ार बीस के महीने में किस लोको फैक्ट्री ने चालीस में छह हज़ार एच पी के इलेक्ट्रॉनिक इंजन का निर्माण किया है? ये रेलवे के हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेगा। क्यों? क्योंकि इन्होंने खुद का कीर्तिमान तोड़ दिया है। एक ही महीने में चालीस इंजन बनाना बहुत बड़ा कीर्तिमान माना जा रहा है इसके लिए। देखो अभिषेक, अगर मन में आस्था हो तो बुलेट में केरोसिन भी चलता है, मन में आस्था हो तो, है ना, बुलेट पे विश्वास रखो बस, वो कुछ भी चला देती। चलिए, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। बताइए विजय, नैनो को कुछ नहीं चला सकता, उसका उसके लिए कोई उम्मीद नहीं, सॉरी।
हाई ऑक्टेन पेट्रोल छोड़िए, वो नॉर्मल पेट्रोल से चल रही है तो मेहरबानी समझिए आप। चलिए वेरी नाइस, तो आंसर कर दीजिए स्टूडेंट्स एवरीवन, क्या होगा इसका आंसर। नवंबर दो हज़ार बीस के महीने में कीर्तिमान बनाया, चालीस इंजन बनाए हैं, लोकोमोटिव इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाए हैं, छह हज़ार हॉर्स पावर के इंजन का प्रोडक्शन किया है एक ही महीने में चालीस का। इससे पहले इसी फैक्ट्री के नाम पे इकतीस इंजन बनाने का, एक ही महीने में इकतीस इंजन बनाने का कीर्तिमान था पिछले साल सितंबर दो हज़ार उन्नीस में, ठीक है। बट इन्होंने इस बार अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा है और ये इसीलिए न्यूज में रहा। चलिए बहुत अच्छी बात है, बढ़िया है। चलिए स्टूडेंट्स आंसर तो कर दो, बाकी सब चीज़ें ठीक हैं। भैया आंसर आ रहा है बनारस लोकोमोटिव फैक्ट्री, ध्यान रख लीजिएगा, बनारस लोको फैक्ट्री, ठीक है। बनारस लोकोमोटिव लिमिटेड जो है या बनारस लोको फैक्ट्री जो है उसने बनाया, बनारस लोको फैक्ट्री, ठीक है। बनारस लोको फैक्ट्री का नाम ध्यान रखिएगा। इन्होंने अपना खुद का रिकॉर्ड तोड़ा है, भारत में सबसे ज्यादा इंजन एक साथ एक महीने में चालीस इंजन बनाने का कीर्तिमान बनाया, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। बनारस लोको, ठीक है, बनारस लोकोमोटिव, ठीक है। बाकी ये दोनों, ठीक है, मरहावड़ा और माधेपुरा, ये दोनों जो है वो बिहार में है। आसनसोल जो फैक्ट्री है ये वेस्ट बंगाल में है, ठीक है, वेस्ट बंगाल में, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। मधौड़ा और मधेपुरा ये दोनों ही बिहार में हैं, ये दोनों बिहार में हैं, ठीक है। ये दोनों ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्री हैं, लोकोमोटिव फैक्ट्री हैं ये सारी। आसनसोल जो है वो वेस्ट बंगाल में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा, निम्नलिखित में से किस नदी पर जल्द ही रामायण क्रूज सेवा शुरू की जाएगी? रामायण क्रूज सेवा जो है वो किस नदी पर शुरू की जा रही है? Yes answer please. किस नदी पर जल्द ही रामायण क्रूज सेवा की शुरुआत की जा रही है बताइएगा। ऑब्वियसली नाम से पता चल जाएगा आपको कि ये जो है वो यू पी उत्तर प्रदेश सरकार ने जो है वो शुरू करने का फैसला किया है और इसके लिए प्रपोजल तैयार किया गया है। और अब बताइएगा कि कौन सी नदी पर ये योजना जो ये कार्यक्रम है उसको शुरू करने की बात चल रही है। वेरी नाइस, बहुत अच्छे।
बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, सभी स्टूडेंट्स का आंसर लगभग बिल्कुल सही आया है। सरयू ही इसका आंसर है, ठीक है। सरयू नदी जो है इसके किनारे पर अयोध्या है, ठीक है। अयोध्या जो है वो सरयू के किनारे पर है ना, तो सरयू नदी ही इसका आंसर है। अयोध्या शहर के पास में चलाया जाएगा, सरयू नदी इसका आंसर है, ठीक है, ध्यान रख लीजिएगा, सरयू इसका आंसर है, बिल्कुल सही बताया। चलिए वेरी नाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा। पहले आभासी आदि महोत्सव, ये आदि महोत्सव जो होता है ये आदिवासियों के लिए होता है मुख्य तौर से, ताकि वो अपने उत्पाद वगैरह का प्रचार वगैरह कर सके, ठीक है। दस दिन तक चलाया जाएगा ये, टेन डेज का महोत्सव है। और ये पहला आभासी यानी कि पहला वर्चुअल जो आदि महोत्सव है वो किस राज्य में शुरू किया गया है? अलग अलग राज्यों में चलाया जाता है समय समय पर, पर पहला वर्चुअल आदि महोत्सव जो है वो किस राज्य में शुरू किया गया है ना? आदिवासी मंत्रालय के मंत्री हैं अर्जुन मुंडा, आदिवासी मंत्रालय के मंत्री हैं अर्जुन मुंडा, उन्होंने इसकी शुरुआत की। तो आपको मुझे बताना है कि कौन सा राज्य है, स्टेट। यस एवरीवन, तो क्लास को लाइक शेयर दोस्तों को भेज देना। पीडीएफ कहाँ से मिलेगी? Power Mind Institute Telegram channel से मिलेगी। Power Mind Institute Telegram channel के अलावा बाकी चीज़ें तो जो है वो आपको ध्यान ही है। पावर माइंड इंस्टीट्यूट ऐप पे भी क्लास चल रही है, साथ ही साथ यूट्यूब पे भी क्लास चल रही है। सभी स्टूडेंट्स जो है वो यूट्यूब पे कमेंट वगैरह भी कर सकते हैं। ऐप पे भी मैं कमेंट्स देख रहा हूँ यहाँ पे विकास के, तो यहाँ पे जो है वो सभी स्टूडेंट्स विकास और मनीष के, तो यहाँ पे जो है वो स्टूडेंट्स जो हैं वो क्लास रेगुलरली आठ बजे ले सकते हैं current affairs की, और नौ बजे होती है स्टैटिक की। आज पॉलिटी के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे सी जी एल में आए हुए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। वेरी नाइस, बहुत अच्छे भैया। एम पी मध्य प्रदेश, ठीक है, एम पी में शुरू किया गया है ये आदि महोत्सव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहा हूं, बताइएगा वर्ल्ड एड्स डे जो है वो कब मनाया जाता है? वर्ल्ड एड्स डे कब मनाया जाता है? क्लास के एंड में इसके बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी है कि वर्ल्ड एड्स डे की इस बार की थीम वगैरह क्या रहेगी, है ना, ये वाली इन्फॉर्मेशन दी गई है, तो क्लास के एंड तक रुकना पड़ेगा इसके बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के लिए। When is World AIDS Day celebrated? तो क्लास के एंड में जे सी पी ओ ए पे बात करेंगे, विश्व एड्स दिवस वगैरह पे बात करेंगे, और एक दो टॉपिक और देखेंगे। बताइएगा तब तक वर्ल्ड एड्स डे जो है वो कब मनाया जाता है?
वेरी नाइस, बहुत बढ़िया कर दी सभी स्टूडेंट्स आंसर कर दो भाई। वेरी नाइस मनीष, बिल्कुल ठीक है, दीपक, सुनील, अभिषेक, पीयूष, सिद्धार्थ, सुमन, सबके आंसर आ चुके हैं और आंसर एक दिसंबर है, बिल्कुल सही है, ध्यान रख लीजिएगा। फर्स्ट दिसंबर को ही जो है विश्व एड्स दिवस भी मनाया जाता है, बी एस एफ का स्थापना दिवस भी इसी दिन था। चलिए कोई बात नहीं। एनीवाइज नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा, हॉर्नबिल त्योहार, हॉर्नबिल फेस्टिवल, इसकी शुरुआत जो है वो किस राज्य में की गई है? बहुत फेमस है ये, है ना, वर्ल्ड फेमस है, विश्व प्रसिद्ध हॉर्नबिल जो त्योहार है वो किस राज्य में शुरू किया गया है? World famous Hornbill festival is started which of the following states, बताइए। बहुत बढ़िया भैया, नागालैंड का है ये। ए आंसर बिल्कुल सही दिया है सभी स्टूडेंट्स ने जिन्होंने ए आंसर दिया है, ठीक है। नागालैंड का होता है हॉर्नबिल फेस्टिवल। हॉर्नबिल नाम से एक चिड़िया भी होती है जो नागालैंड में बहुत ही प्रसिद्ध है, ठीक है, उत्तर पूर्व के राज्यों में पाई जाती है। हॉर्नबिल चिड़िया होती है, अगर आपने कभी ध्यान दिया हो, इस तरीके से चोंच होती है हॉर्नबिल चिड़िया की, ठीक है। हॉर्नबिल चिड़िया का चोंच जो है वो कुछ इस तरीके का होता है, ऊपर इस तरीके से अलग से चोंच के ऊपर एक तरीके का अटैचमेंट सा लगा होता है, इसको हॉर्नबिल कहते हैं। हॉर्नबिल चिड़िया जो है वो उत्तर पूर्व के राज्यों में फेमस है। चलिए, तो नागालैंड आंसर है। बताइएगा, which of the following artist has been appointed as the BAFTA breakthrough India ambassador? निम्नलिखित में से किस कलाकार को बाफ्ता ब्रेक थ्रू भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? बाफ्ता क्या है? British Academy of Film and Television, ठीक है। तो ये जो है वो बेसिकली इंग्लैंड के अंदर एक बाफ्ता समारोह होता है जिसमें म्यूजिक वगैरह से जुड़े हुए, फिल्म एंड टेलीविजन से जुड़े हुए जो कलाकार होते हैं उनको सम्मानित वगैरह किया जाता है। बाफ्ता अवार्ड्स वगैरह भी दिए जाते हैं। तो इसमें किसको इस बार भारत की ओर से जो है वो ब्रेक थ्रू राजदूत के तौर पर नियुक्त किया गया है? ब्रेक थ्रू राजदूत मतलब बेसिकली ये क्या करेंगे, जो नए अपकमिंग टैलेंट है उनके साथ में बाफ्ता के कलाकारों के साथ मिलकर जो है वो एक तरीके से उनको नए अपकमिंग टैलेंट को बाहर लाने की कोशिश करेंगे। तो ये कौन कौन सेलिब्रिटी हैं, निम्न में से किस कलाकार को ये जो है वो नियुक्त किया है, बताइए। वेरी नाइस, बहुत अच्छे।
विकास मनीष ए बता रहे हैं, गोपी सी का बता रहे होंगे आप लोग, और वहीं दूसरी तरफ बाकी लोग ए आर रहमान सी, ज़्यादातर स्टूडेंट्स का आंसर बिल्कुल सी आया है, ए आर रहमान। तो मनीष का बी आया है। चलिए बहुत अच्छे भैया, मनीष यादव सी है, कृष्णपाल सुनील ए बता रहे हैं, बाकी सब स्टूडेंट्स ए आर रहमान बता रहे हैं, जो कि आंसर बिल्कुल सही है। इसका आंसर आया ए आर रहमान, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। ए आर रहमान जो हैं इनको ये खिताब जो है वो इस बार दिया गया है इनकी तरफ से, बाफ्ता अकेडमी की तरफ से। चलिए वेरी नाइस, बताइए आज का लास्ट क्वेश्चन, भारत सरकार की तरफ से क्वेश्चन के बाद में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के लिए क्लास के एंड तक रुकना पड़ेगा भैया। Government has approved acquisition of Bharti A X A life insurance by which company? सरकार ने किस कंपनी के द्वारा भारती एक्सा जीवन बीमा जो है उसके अधिग्रहण को मंजूरी दे दी है, बताइएगा। कंपनी के ऑप्शंस हैं H D F C life, future Generali बीमा या इंश्योरेंस, एस बी आई life या आई सी आई सी आई लॉम्बार्ड, है ना। ये पहले भी हमने चर्चा का विषय बनाया था जब इस पे चर्चा चली थी, अभी सरकार ने इसको अप्रूवल दे दिया है। Government has approved this acquisition. अगर बड़ी कंपनियों के बीच में कभी विलय होता है तो भारत सरकार की एक संस्था है जिसको competition commission of India C C I कहा जाता है। सी सी आई जो है वो इनको अगर अनुमति नहीं देती है तो किसी भी कंपनी का विलय नहीं हो सकता है। बड़ी कंपनियों के विलय के लिए सी सी आई का अप्रूवल आवश्यक होता है ताकि बाजार में जो है वो पर्याप्त मात्रा में कंपटीशन बना रहे। अगर मोनोपोली हो जाएगी तो एक कंपनी की मनमानी चलने लगी जो कि गवर्नमेंट अलाउ नहीं करती है। इसके लिए कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया बनाया गया सी सी आई। चलिए इंटरेस्टिंग हो गया है, यहाँ पे डी आ रहा है हमारे पास में, सी भी है, एच डी एफ सी यानी कि ए ऑप्शन भी आया है हमारे पास में कुछ स्टूडेंट्स की तरफ से। मनीष का आंसर सी आया, बताए देखिए क्या होगा, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हो गया भाई। पीयूष भी आई सी आई सी आई बता रहे हैं, सिद्धार्थ डी बता रहे हैं, सुनील, दीप, सब लोग डी बता रहे हैं, मन भी डी बता रहे हैं। चलिए भैया आई सी आई सी आई लॉम्बार्ड ही इसका आंसर है, ध्यान रख लीजिएगा। आई सी आई सी आई लॉम्बार्ड कंपनी ने जो भारती एक्सा लाइफ इंश्योरेंस है, जो कि इसमें एयरटेल का स्टेक हुआ करता था, भारती एक्सा जो है वो एयरटेल कंपनी से जुड़ा हुआ था, बट इसको जो है वो आई सी आई सी आई लॉम्बार्ड जो कि आई सी आई सी आई बैंक का एक अंग है, इंश्योरेंस वाला जो अंग है उसका, उसने इसको लेने का फैसला किया है। D is the right answer. चलिए वेरी नाइस, बहुत अच्छे। तो लास्ट के अंदर जो मैं बता रहा था वो ये है भैया, देखो केरल पोस्ट के साथ में मिलकर जो है वो पोस्टल डिपार्टमेंट ने साढ़े चार सौ रुपये का पैकेट तैयार करवाया है, जिसको प्रसादम के तौर पर जो है वो वितरित किया जाएगा। साढ़े चार सौ रुपये इसका प्राइस रखा गया है। इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है, ठीक है। इसी को हिंदी में भी दिया गया है कि डाक विभाग ने अपने द्वार पर देश भर के भक्तों को सबरीमाला प्रसादम देंगे। केरल पोस्टल सर्किल के त्रवणकोर देवस्थान बोर्ड के साथ में उद्देश्य के साथ समझौता किया है भैया, और साढ़े चार सौ रुपये का प्रसाद रखा गया है। ये तो एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन हो गई, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं। इंपॉर्टेंट ये है वर्ल्ड एड्स डे क्यों मनाया जाता है, ये ध्यान रखिएगा। उन्नीस सौ अट्ठासी में पहली बार वर्ल्ड एड्स डे मनाया गया था। नाइनटीन एटी एट में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इसको बनाती है, ध्यान रखना है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ये विश्व स्वास्थ्य संगठन जो है वो इसको बनाता है, ठीक है। अब उसके बाद में दूसरी चीज क्यों है ये, क्योंकि it was the first ever global health day with the motto of raising public awareness about acquired immunodeficiency syndrome. जो एड्स है इसका फुल फॉर्म क्या हो गया, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। ये इंफॉर्मेशन आपको यहाँ से ध्यान रखनी है, ये सब लोगों को, स्टूडेंट्स को ध्यान रहती है वैसे तो, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ अट्ठासी में एक दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठासी को पहला एड्स डे मनाया गया था। AIDS is a pandemic disease. अब पेंडेमिक क्या होते हैं? AIDS is a pandemic disease. तो पेंडेमिक शब्द तो अभी बहुत ज्यादा सुन रहे हैं अपन। तो विश्व भर की महामारी जो होती है, वैश्विक महामारी जिनको माना जाता है, उनको पेंडेमिक कहा जाता है। Caused by infection of human immunodeficiency virus, जो कि एच I we virus कहलाता है, और ये ह्यूमन इम्यून सिस्टम को यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को प्रभावित करता है। दो हज़ार उन्नीस में छह लाख नब्बे हजार लोग जो हैं वो इससे मरे हैं, एच I we related बीमारियों से मरे हैं। और एक पॉइंट सात मिलियन पीपल यानी कि लगभग सत्रह लाख लोगों को जो है वो इससे इंफेक्शन हुआ है। Sixty two percent of newly infections occurring among key populations and their partners, यानी कि इसमें से बासठ फीसद जो जो ज्यादा पॉपुलेटेड कंट्रीज हैं उनमें हो रहा है। थीम क्या है? Global solidarity and resilient H I V services, ये इसकी थीम है। ये आपको स्लाइड मिल जाएगी, इसी की इंफॉर्मेशन हिंदी में भी यहाँ पे दी गई है। विश्व एड्स दिवस की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा की गई थी और यह है पहला वैश्विक स्वास्थ्य दिवस था। इसमें एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम के बारे में जन जागरूकता बढ़ाने का एक आदर्श वाक्य है, या फिर ये जो है वो आदर्श आ, आ, मतलब जो है वो मैसेज दिया गया था। एड्स मानव इम्यूनो वायरस के संक्रमण के कारण होने वाली एक महामारी है जो मानव प्रतिरोधक प्रणाली को या प्रतिरक्षा प्रणाली को नुकसान पहुंचाती है। दो हज़ार उन्नीस में एच I we से संबंधित कारणों से छह लाख नब्बे हज़ार लोगों की मृत्यु हुई है और एक पॉइंट सात मिलियन लोग नए संक्रमित हुए हैं। लगभग बासठ प्रतिशत नए संक्रमित प्रमुख आबादी और उनके महा सहयोगियों के बीच हुए हैं। और दो हज़ार बीस के लिए थीम क्या है? Global solidarity resilient H I V services. ये पी डी एफ में आपको मिल जाएगा। पी डी एफ कहां से डाउनलोड करनी है? पावर माइंड इंस्टीट्यूट के टेलीग्राम चैनल से, ठीक है।
अच्छा, अब यहाँ पे क्या है, दो हज़ार बीस तक इन्होंने लक्ष्य रखा था कि नब्बे फीसद नाइन्टी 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 प्रोग्राम चलाया जाता है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, उसमें लक्ष्य रखा गया था दो हज़ार बीस तक नब्बे फीसद लोग जो संक्रमित होंगे उनको पता होगा कि उन्हें संक्रमण है। नब्बे फीसद नाइन्टी नाइन्टी है ना। दूसरा नाइन्टी क्या है, दूसरा नाइन्टी ये है जिन लोगों को पता चल चुका है कि यार हमें हो चुका है वो लोग इलाज में आ रहे हैं नाइन्टी परसेंट। और नाइन्टी तीसरा नाइन्टी क्या है, जो लोग इलाज करवा रहे हैं उनमें भी नाइन्टी परसेंट से स्प्रेड होने के चांसेस कम हो जाएं। ये विश्व भर की सरकारों का लक्ष्य रखा गया था। हालांकि कोविड की वजह से इस बार ये लक्ष्य पीछे छूटता हुआ दिखाई दे रहा है। यू एन और डब्ल्यू एच ओ ने लक्ष्य रखा था कि दो हज़ार तीस तक एच I we को पूरी तरीके से समाप्त कर दिया जाएगा, बट हालांकि अब वो कोविड की वजह से पीछे होता हुआ दिख रहा है। चलिए, अब आज की क्लास में जो जे सी पी ओ ए की बात कर रहे थे हम, है ना, joint comprehensive plan of action J C P O A, ध्यान रख लेना इसको। जे सी पी ओ ए को मतलब क्या है, ये बेसिकली ईरान न्यूक्लियर डील है। जे सी पी ओ ए ईरान से संबंधित है, ईरान न्यूक्लियर डील को भी जे सी पी ओ ए कहा जाता है। कौन कौन से देश शामिल है जे सी पी ओ ए में? पांच देशों के नाम आप सबको ध्यान है। कौन कौन से? U N permanent five members, U S A, इसके अलावा रशिया यानी कि रूस, उसके बाद में यू के, फ्रांस और चाइना। इनके अलावा इन्होंने जर्मनी और यूरोपियन संघ यानी कि यूरोपियन यूनियन को मिलाकर एक ब्लॉक बनाया और इनने मिलकर किसके साथ में डील करी? ईरान के साथ में। ईरान न्यूक्लियर समझौता इसी को कहा जाता है और इसका फॉल जो शॉर्ट फॉर्म है उसको जे सी पी ओ ए कहा जाता है। इस नब्बे के नब्बे के दौर में लगभग जो है वो एक तरीके से ईरान पर ये आरोप लगने लगे थे कि ईरान जो है वो अपने आसपास के देशों के लिए खतरा उत्पन्न कर रहा है, क्योंकि ईरान जो है वो एक न्यूक्लियर प्रोग्राम यानी कि अपने यहाँ पे परमाणु ईंधन जो है वो एकत्रित करने लग गया है और यूरेनियम को एनरिच करना शुरू कर दिया है। एनरिच करने का मतलब क्या हुआ? यूरेनियम अगर तीन फीसद से ज्यादा एनरिच किया गया माना जाता है तो उसको न्यूक्लियर वेपन बनाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। वहीं अगर आपको नॉर्मल परमाणु संयंत्र चलाने हैं तो उसमें तीन परसेंट से नीचे होना चाहिए एनरिचमेंट।
तो ईरान पे ये आरोप लगने लगे कि ईरान जो है वो बहुत ज़्यादा परमाणु बम बनाने की तैयारी करने लग गया और आस पड़ोस के देशों के लिए खतरा है। अब अगर जियोपॉलिटिक्स में थोड़ा सा जाओगे आप, थोड़ा सा यहाँ की स्थिति समझोगे, तो ईरान के साथ में इधर आस पड़ोस के जो देश हैं उनके संबंध थोड़े से खराब हैं। सऊदी अरेबिया, यूनाइटेड अरब अमीरात, ओमान वगैरह ये जो देश हैं ये एक ब्लॉक हैं अपने आप में, एक दो से एक साथ मिलके रहते हैं। वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर एक और देश है इसराइल, इनके साथ भी ईरान के संबंध अच्छे नहीं है, क्योंकि ये देश अक्सर आरोप लगाते रहते हैं कि ईरान इन एरियाज में, इसके आसपास के देशों में जो है कुछ आतंकवादी संगठनों को समर्थन प्रदान करता है और ये किसी भी तरीके से नहीं चाहता कि इस क्षेत्र में सऊदी अरेबिया का दबदबा जो है वो बना रहे। ये ईरान की थिंकिंग है और ईरान पे ये आरोप लगते रहे हैं कि ये सऊदी अरेबिया की समर्थन वाली सरकारों को गिराने के लिए आतंकवादी संगठनों को पैसा, फंडिंग वगैरह देते हैं। ईरान पे ये आरोप थे। और इसी बीच सऊदी अरेबिया और अमेरिका के संबंध अच्छे हैं, इजराइल और अमेरिका के संबंध अच्छे हैं। हालांकि इजराइल की बाकी देशों से नहीं बनती है यहाँ पे, इस मामले में कभी अलग बात करेंगे, बट हाँ ये समझ लीजिएगा कि इधर वाले ब्लॉक, सऊदी अरेबिया वाले ब्लॉक के साथ में अमेरिका की अच्छी बनती है, ईरान वाले ब्लॉक के साथ में अमेरिका की अच्छी नहीं बन रही थी। अमेरिका ने ईरान पर ये जो परमाणु हथियार बनाने के आरोप थे, इसके मद्देनजर जो है वो क्या लगा दिए, प्रतिबंध लगा दिए, सैंक्शन लगा दिए। ये प्रतिबंध लगभग बीस साल चले। इसके बाद में ओबामा, बराक ओबामा के समय पर दो हज़ार चौदह पंद्रह के दौरान एक डील, एक समझौता हुआ जिसको J C P O A, joint comprehensive plan of action कहा जाता है, जिसमें इन सब देशों ने मिलकर ईरान के ऊपर से प्रतिबंध लगा दिए, इस शर्त पर कि ईरान अपने यहाँ पे जो न्यूक्लियर परमाणु संयंत्र हैं, जो न्यूक्लियर एनर्जी प्लांट हैं, उनमें निगरानी रखने देगा इन देशों को। निगरानी क्या, कि वो परमाणु बम नहीं बनाएंगे, है ना, इस पे निगरानी रखने देगा। ये प्लान बहुत अच्छे से चल गया और ईरान के दरवाजे खुल गए विश्व के लिए, क्योंकि ईरान जो है वो आर्थिक जो रोक लगी हुई थी अमेरिका की वजह से, उस वजह से एक्सपोर्ट वगैरह इनके सारे ठप पड़ गए थे, अर्थव्यवस्था एक तरीके से चकनाचूर हो गई थी इनकी। तो कोई एक रास्ता दिखा इनको कि यार अगर ये डील कर लेते हैं तो हमारे लिए तेल बेचना वगैरह अंतर्राष्ट्रीय बाजार में आसान होगा। भारत को इसका सबसे बड़ा फायदा हुआ था क्योंकि ईरान से आने वाला तेल भारत आता है, बहुत ज्यादा तेल ईरान से भारत खरीदने लगा था। दूसरा, चाइना की वजह से यहां पर ग्वादर बंदरगाह और चाबहार बंदरगाह, दोनों के नाम सुने होंगे आपने, है ना। तो ग्वादर बंदरगाह तो पाकिस्तान में है, वहीं भारत ने उसका जवाब देने के लिए एक चाबहार बंदरगाह जो है वो डेवलप करना चालू किया। चाबहार बंदरगाह को डेवलप करना चालू किया था। इसी बीच क्या हुआ, डोनाल्ड ट्रंप का चुनाव हो गया। डोनाल्ड ट्रंप दो हज़ार सोलह में अमेरिका के राष्ट्रपति बने।
अब डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि यह जे सी पी ओ ए जो है वो बकवास है और इसकी वजह से हमको फायदा नहीं हो रहा, तो हम इससे बाहर होते हैं। उसने भारत पर दबाव बनाना चालू किया कि आप तेल मत खरीदिए, आप तेल मत खरीदिए ईरान से। चाबहार बंदरगाह भी एक तरीके से रुक गया था, बट भारत ने उस पर एक्सेप्शन ले लिया या फिर उस पर छूट ले ली एक तरीके से, बट भारत इस डील में से बाहर हो गया। गणित थोड़ी सी लंबी चौड़ी है। फिलहाल डोनाल्ड ट्रंप ने कहा साहब ईरान से आप तेल मत खरीदिए, अगर आपको हमारा समर्थन चाहिए, हमने आपकी सहायता करी, यूनाइटेड नेशंस जो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है उसमें भारत की सहायता करी है, तो आप हमारी भी सहायता करो, ईरान से तेल खरीदना बंद कर दो। ये डोनाल्ड ट्रंप ने भारत पे प्रेशर बनाना शुरू किया और इसी बीच भारत को बात माननी पड़ी। ईरान पे फिर से प्रतिबंध लग गए। ईरान पे क्या लग गए? फिर से प्रतिबंध लग गए। तो ईरान ने धमकी देना शुरू कर दिया। ईरान ने कहा साहब अगर अमेरिका इस डील को वापस शुरू नहीं करता है तो हम वापस से परमाणु बम बनाने शुरू कर देंगे, हम फिर से न्यूक्लियर वेपन बनाना चालू कर देंगे, हम यूरेनियम एनरिचमेंट करना चालू कर देंगे। इसी बीच ईरान पे और भी आरोप लगते रहे कि अपने आस पड़ोस के देशों के अंदर आतंकवादी संगठनों को फंडिंग दे रहे हैं, है ना। और इसी वजह से अमेरिका ने ईरान के जो टॉप जनरल थे कासिम सुलेमानी, अभी थोड़े दिन पहले न्यूज में आए थे, उनको ड्रोन हमले में उड़वा दिया, ये आरोप लगाकर कि आतंकवादियों को फंडिंग देते हैं। वहीं दूसरी तरफ ईरान इस बात से नाराज था और अमेरिका और ईरान के बीच में टेंशन बढ़ती जा रही थी। दो हज़ार बीस आ गया। दो हज़ार बीस के आते ही अमेरिका में चुनाव का माहौल गर्म हो गया। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पे प्रेशर बढ़ाना चालू किया क्योंकि वो चाहते थे कि किसी तरीके से अमेरिका में उनकी छवि अच्छी बनी रहे, डोनाल्ड ट्रंप की छवि अच्छी बनी रहे कि वो ईरान के खिलाफ सख्त हैं और वो चुनाव जीत जाएं। हालांकि हुआ क्या, चुनाव वो हार गए। ईरान को एक मौका दिखाई दिया कि यार मैं एक काम करता हूं, मैं अमेरिका के साथ संबंध सुधार सकता हूं क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप तो जा चुका है। और पिछले बराक ओबामा के समय पर ही J C P O A, joint comprehensive plan of action जो डील हुई थी वो हुई थी। तो अब जो बाइडन जो नए आए हैं उनसे मुझे उम्मीद है कि यार वो मेरा समर्थन कर सकते हैं, वो मेरा साथ दे सकते हैं। तो ईरान ने कहना चालू कर दिया कि अगर अमेरिका वापस इस डील में आ जाता है, जो कि बाहर हो गया है, अगर वो वापस आ जाता है तो हम भी परमाणु हथियार बनाना बंद कर देंगे, हम इस डील को वापस से मान लेंगे, वापस से मान लेंगे। ये सारा मामला अभी चल ही रहा था। इसी बीच इजराइल ने देखा कि यार ये सारा मामला जो है वो गड़बड़ा सकता है, अगर ईरान को किसी तरीके से न्यूक्लियर हथियार बनाने की अनुमति मिल जाती है या परमाणु संयंत्र बनाने की अनुमति मिल जाती है तो इजराइल या बाकी देशों के लिए जो इसके आस पड़ोस में हैं उनके लिए खतरनाक हो सकता है। तो ये आरोप है इजराइल पे कि इजराइल ने जो है वो इनके जो टॉप साइंटिस्ट थे, ठीक है, जिनका नाम आज हमने देखा, ठीक है, मोहसिन जो फ, फक, फकियादीन ऐसे कुछ जो नाम था, पूरा मैं नाम भूल रहा हूँ, मोहसिन नाम मेरे को टॉप याद है, फर्स्ट फर्स्ट नेम याद है मोहसिन, ठीक है। तो उनको जो है वो इन्होंने उड़वा दिया। इनको यहाँ पे ड्रोन हमला करके या फिर कोई रिमोट डिवाइस के माध्यम से जो है वो उड़ाने का फैसला किया गया है, ऐसा इसराइल पे इन्होंने आरोप लगाया। हालांकि एक्चुअल किसने किया ये नहीं पता है, बट इन्होंने इसराइल पे आरोप लगाया। ये सारा मामला चल रहा है और ईरान की संकट जो इतने दिनों से चल रहे थे उसमें इस वजह से एक नई समस्या जो है वो खड़ी हो सकती है। हालांकि ईरान इस क्षेत्र में अपना प्रभाव बढ़ाने की कोशिश करता रहता है, दूसरी तरफ इनके काउंटर में सऊदी अरेबिया और उसके समर्थक देश जो हैं वो इसके विद्रोह में काम करते रहते हैं। तो यहाँ पे जो पॉलिटिक्स चलती है वो ईरान वर्सेस सऊदी अरेबिया की चलती है, ठीक है। तो I hope इससे आपको थोड़ी बहुत समझ आई होगी कि क्या जो है वो पॉलिटिक्स है इस क्षेत्र की, क्या ठीक है, क्या इसकी पॉलिटिक्स है, क्या इसमें इस क्षेत्र में क्या जो है वो रीजन चल रहा है, ईरान का क्या पंगा है और जे सी पी ओ ए क्या है, joint comprehensive plan of action क्या है। तो इसमें ये पार्टीज कौन कौन है, कौन से देश इसमें शामिल है, ये ध्यान रखना है आपको। साथ ही साथ ईरान के साथ में समझौता हुआ ये ध्यान रखना है आपको, और इसका फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, तो ये ध्यान रखें, ठीक है। ये काफी समय से सुर्खियों में चल रहा था। इसी के साथ मैं अभी इस क्लास को यहाँ पर समाप्त करूंगा। तो every students very much thank you for the support. सभी स्टूडेंट्स को बहुत बहुत शुक्रिया कि वो लोग जो क्लास में रेगुलरली आ रहे हैं, क्लास रेगुलरली देख रहे हैं। मैं आपको ये कहूँगा कि यार current affairs देखो, रेगुलर आप रहोगे तो बहुत बेनिफिट करता है आपको। दूसरी तरफ यहाँ पे जो है वो अगली चीज़ ध्यान रखने वाली क्या रहेगी, अगली चीज़ ध्यान रखने वाली ये रहेगी भैया नौ बजे स्टैटिक की क्लास है अभी, ठीक है। Power Mind Institute Telegram channel से क्या मिल जाएगी आपको, इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। और कल सुबह आठ बजे फिर current affairs की क्लास है, अभी नौ बजे पॉलिटी की क्लास में मिलूंगा मैं आपसे। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।